Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी चंद्रयान 3 के बारे में और ये क्यों इम्पोर्टेंट है और आखिर क्यों भेजे जाते हैं chand mission, इससे क्या मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जिस चंद्रमा को हम दूर से देखते हैं उसमें भारत ने चंद्रयान 3 मिशन भेजा है। ये मिशन 14 जुलाई को लॉन्च हो गया है और इसका उद्देश्य चंद्रमा पर सुरक्षित लैंडिंग का है। इंडिया का यह मिशन चंद्रयान 2 की क्रैश लैंडिंग के 4 साल बाद भेजा गया है। अगर चंद्रयान 3 मिशन सक्सेस होता है तो यह इंडिया की एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी। तो दोस्तों, इस बीच ये जानना जरूरी है कि चंद्रयान 3 मिशन क्या है और आखिर चंद्रमा पर खोज क्यों की जा रही है और तो और चंद्र मिशनों से लोगों को क्या हासिल होगा। तो दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं नंबर फर्स्ट से। चंद्रयान 3 मिशन क्या है? indian space research organisation के अकॉर्डिंग चंद्रयान 3 मिशन चंद्रयान 2 का ही नेक्स्ट फेज है। चंद्रयान 3 का फोकस चंद्रमा की सरफेस पर सक्सेसफुली लैंड करने पर है। चंद्रयान 3 का लैंडर और रोवर चंद्रयान 2 के लैंडर और रोवर से करीब 250 kg ज्यादा वजनी है। चंद्रयान 2 के मुकाबले चंद्रयान 3 ज्यादा तेजी से चांद की तरफ बढ़ेगा। indian space research organisation का थर्ड moon mission Chandrayaan 3 Sriharikota से लॉन्च हो चुका है। 14 जुलाई 2023 शुक्रवार को आंध्र प्रदेश के Sriharikota में स्थित सतीश धवन स्पेस सेंटर से दोपहर के 2:35 पर चंद्रयान 3 लॉन्च किया गया और अगर सब कुछ योजना के अनुसार हुआ तो 23 या 24 अगस्त को चंद्रयान 3 चंद्रमा पर उतरेगा। और अगर ये मिशन सक्सेसफुल रहा तो ये इंडिया को अमेरिका, रूस और चीन के बाद चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला वर्ल्ड की फोर्थ कंट्री बना देगा। नंबर सेकंड, आखिर चंद्रमा पर खोज क्यों की जा रही है? चंद्रयान 3 को मिलाकर इंडिया के ही 3 chand mission हो चुके हैं। हालांकि इसके अलावा भी वर्ल्ड की काफी स्पेस एजेंसियां मिशन भेज चुकी है या भेजने की तैयारी में है। इन मिशनों को एक्सपेक्टेड सक्सेस नहीं मिल पाई है। यही कारण है कि आज भी चंद्रमा पर खोज एक चुनौती मानी जाती है। 1969 में नील आर्मस्ट्रॉन्ग अमेरिका के अपोलो 11 मिशन के दौरान चंद्रमा पर चलने वाले पहले व्यक्ति थे। इस ऐतिहासिक मिशन के बाद चंद्रमा का पता लगाना लोगों के लिए काफी इम्पोर्टेंट हो गया है। वैज्ञानिकों का कहना है कि जब पृथ्वी और ब्रह्मांड की हिस्ट्री की स्टडी की बात आती है तो चंद्रमा एक खजाना है। नंबर थर्ड, चंद्र मिशनों से लोगों को क्या हासिल होगा? चंद्रमा की यात्रा लोगों को दूसरे वर्ल्ड में रहने और काम करने का फर्स्ट एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा। nasa का कहना है कि चंद्रमा पर सक्सेसफुली प्रेजेंस एस्टैब्लिश करके लोग पृथ्वी पर जीवन को बढ़ाएंगे और अपने सोलर सिस्टम के बाकी पार्ट्स और उससे आगे का पता लगाने के लिए तैयार होंगे। I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस चैनल पे आपको हर तरह की चीज़ों पे knowledgeable and fact related video मिलेंगी। सो अगर आप ऐसी और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और comment करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।